नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Neev Institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। ये class है साइकोलॉजी की और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं अपनी लर्निंग की थ्योरीज को। आज जो है हम लर्निंग जो लर्निंग हमारा चैप्टर चला हुआ है, टॉपिक चला हुआ है, उसकी आज हम लास्ट दो थ्योरीज को जो है वो डिस्कस करेंगे यहाँ पर। और उसको स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा एच पी एस एस सी यानी mission H P S S C. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब होता है जितने भी एग्जाम आपके जो हैं एच पी एस एस सी के अंडर आते हैं, मेनली Neev Institute उन सभी एग्जाम को टारगेट करता है। और अभी फ़िलहाल में जो बैच चलाया जा रहा है वो चलाया जा रहा है आपका HP TET का, HP TET मेडिकल के लिए, नॉन मेडिकल और आर्ट्स के लिए। तो उन सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं जिन्होंने अभी तक इस बैच को ज्वाइन नहीं किया है, उन्हें क्या करना है, उन्हें सिंपली जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और वहां पे जाके Neev Institute की जो ये एप्लीकेशन है, ब्लू कलर का लोगो आपको दिख रहा होगा, इसे जो है वो इंस्टॉल करना है। जब आप इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद मैं यहाँ नंबर लिख रही हूँ nine four five nine eight zero two zero eight five. इस नंबर पर जो है आपको कॉल करनी है। जब आप इस नंबर पे कॉल करोगे तो आपको जो है वो बैच में एनरोल कर लिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं ये जो बैच स्टार्ट हुआ है इसके कुछ बेनिफिट्स के बारे में। यहाँ पे आपको जो है वो वन वीक का डेमो जो है यहाँ फ्री दिया जाएगा। डेली क्लासेस होंगी, वीकली टेस्ट होंगे, साथ में कुछ डाउट सेशन भी यहाँ पे रखे जाते हैं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आती है वो आती है इसके फीस स्ट्रक्चर की, यानी जो हमने बैच स्टार्ट किया है उसका हमने फीस स्ट्रक्चर कितना रखा हुआ है। यहाँ पे जो फीस स्ट्रक्चर है वो है वन ट्रिपल नाइन, यानी कि आपको दो हज़ार रुपये के अंदर जो है ये फुल कोर्स जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। इससे भी इंपॉर्टेंट बात यहाँ एक और आती है, यहाँ आपको दिख रहा होगा twenty percent discount for B P L student, यानी कि जो हमारा ये फीस स्ट्रक्चर है वन ट्रिपल नाइन, इसमें से ट्वेंटी परसेंट लेस कर दिया जाएगा उन स्टूडेंट के लिए जो स्टूडेंट बीपीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो ये बात तो होगी हमारे जो हमने बैच स्टार्ट किया है और इसके फीस स्ट्रक्चर की। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं अपनी class की, जो हमारा आज का टॉपिक है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे बारे में और यहाँ से जो है हमारी class जो है आज की स्टार्ट हो जाएगी। आज की जो हमारी फर्स्ट थ्योरी है, बेसिकली आज हम दो थ्योरीज को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट है हमारे पास वो है social learning theory, और किसके द्वारा दी गई थी ये? ये दी गई थी एल्बर्ट बंडूरा के द्वारा। ठीक है, आपको याद रखना है, आपको अपने मतलब माइंड में बिठाना है कि ये जो social learning theory है ये किसके द्वारा दी गई थी, ये दी गई थी अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा। इस थ्योरी में क्या है? इस थ्योरी में बेसिकली जो बंडूरा है, एल्बर्ट बंडूरा है, वो क्या बात करते हैं? वो बात करते हैं कि जो हमने अभी तक पढ़ा कि जो लर्निंग है वो किस किस तरह से हो रही थी, वो आ, वो आपकी या तो कंडीशनिंग के द्वारा हो रही थी, या फिर ट्रायल एंड एरर से हो रही थी, या फिर रीइंफोर्समेंट से हो रही थी। मतलब कुछ पर्टिकुलर फैक्टर थे जिनके द्वारा अब तक जो हमने थ्योरीज पढ़ी उनमें क्या हो रही थी, लर्निंग हो रही थी, अधिगम हो रहा था, है ना। तो social learning theory क्या बताती है, या फिर ये अल्बर्ट बंडूरा जी जो थे साइकोलॉजिस्ट, वो क्या बताते हैं? वो बताते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि हमारे सामने कोई स्टिमुलस रखा जाए या हमें रीइंफोर्स किया जाए तभी हमारे पास लर्निंग होगी, ये ज़रूरी नहीं है। उन्होंने कहा ऑब्जर्वेशन से भी क्या होती है, लर्निंग होती है, ठीक है। जब हम किसी को ऑब्जर्व करते हैं या हम सामने वाले को देखते हैं कि वो क्या कर रहा है, तो उससे भी क्या होती है, हमारी लर्निंग होती है। बेसिकली इन्होंने यहाँ पे बात की कि ऑब्जर्वेशन से भी क्या लर्निंग होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा the social learning social learning theory proposed by Albert Bandura has become perhaps the most influential theory of learning and development. ठीक है, Bandura believe that direct reinforcement could not account for all type of learning. जो हमारे पास ये साइकोलॉजिस्ट थे वो ये जो इनकी थ्योरी है social learning theory, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है आपकी जो डेवलपमेंट होती है उसमें भी और लर्निंग में भी। तो यहाँ पे वो क्या बताते हैं, वो बोलते हैं कि जो रीइंफोर्समेंट है या जो डायरेक्ट रीइंफोर्समेंट देते हैं, पॉजिटिव होती है, नेगेटिव होती है, ये हमने पहले लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं हम। ये जो रीइंफोर्समेंट होती है ज़रूरी नहीं कि उससे क्या हो, सभी टाइप की जो हो लर्निंग हो जाए, ठीक है। मतलब अधिगम जो है ज़रूरी नहीं है कि रीइंफोर्समेंट से ही होगा। People can learn new information and behaviour by watching other people. जो पीपल हैं, जो स्टूडेंट हैं, जो चिल्ड्रन हैं या फिर कोई पर्टिकुलर पर्सन है, वो न्यू इंफॉर्मेशन एंड बिहेवियर कैसे सीख सकता है, कैसे लर्न कर सकता है, बाय वॉचिंग अदर पीपल। दूसरों को देख के भी क्या है वो सीख सकता है। नोन एज ऑब्जर्वेशन लर्निंग। और ये जो प्रोसेस हो रही है इसे हम क्या बोलते हैं, ऑब्जर्वेशन लर्निंग बोलते हैं या फिर मॉडलिंग भी बोलते हैं, ठीक है। आपको वर्ड ये पता होना चाहिए कि मॉडलिंग क्या होता है और ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग की बात जो है वो किसने की, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन लर्निंग को ही क्या बोल, बोला जा सकता है, आपके पास मॉडल बोला जा सकता है या मॉडलिंग बोला जा सकता है। मॉडलिंग से मॉडलिंग से आप क्या समझते हो कि मॉडलिंग क्या है या फिर मॉडल क्या होता है? जैसे अगर मैं बात करूं, कोई पर्टिकुलर पर्सन है, मान लो वो किसी सामने वाले पर्सन को ऑब्जर्व कर रहा है कि वो क्या कर रहा है। मान लो कोई जो सामने वाला पर्सन है वो खेत में काम कर रहा है और एक जो पर्सन है वो उसको ऑब्जर्व कर रहा है कि किस तरह से वो जो सामने वाला पर्सन है वो खेत में काम कर रहा है। तो उससे क्या होगा, जो मॉडल है इसमें वो कौन है, वो पर्टिकुलर पर्सन जो खेत में काम कर रहा है वो उस पर्सन के लिए मॉडल है, उस टाइम वो मॉडल है, वो उससे ऑब्जर्व कर रहा है, उस चीज़ को वो ऑब्जर्व कर रहा है। तो उस टाइम पे वो जो पर्सन खेत में काम कर रहा है वो एक मॉडल के रूप में है, ठीक है, जो उसको ऑब्जर्व कर रहा है उसके लिए। तो ये ये जो प्रोसेस होती है सारी, ये मॉडलिंग कहलाती है। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आया होगा कि ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग क्या होती है, मॉडलिंग क्या होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ये जो साइकोलॉजिस्ट थे इन्होंने क्या कहा। इन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट दिए, बेसिक सोशल लर्निंग कॉन्सेप्ट दिए इन्होंने कि जो हमारे पास लर्निंग है वो किस किस तरह से हो सकती है, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ पे आता है, यहाँ पे एक लाइन मिसिंग हो गई है। यहाँ पे फर्स्ट जो हमारे पास, मैं यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ पे फर्स्ट जो हमारे पास लाइन आएगी, मतलब कौन कौन से टाइप की लर्निंग हो सकती है या फिर कॉन्सेप्ट क्या है लर्निंग का, तो यहाँ पे जो फर्स्ट लाइन आएगी वो आएगी लर्निंग थ्रू ऑब्जर्वेशन, ठीक है, कि ऑब्जर्वेशन से भी क्या है लर्निंग हो सकती है। अब उसके अंडर आएगा ये जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। In this famous Bobo doll experiment, Bandura demonstrate that children learn and imitate behaviour they observed in other people. अब आपको पता होना चाहिए कि जो अल्बर्ट बंडूरा थे उन्होंने एक, एक एक्सपेरिमेंट किया था बोबो डॉल पर, ठीक है। जो बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट था वो किसका था, एल्बर्ट बंडूरा का। मेनली इस बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट में क्या था, इसमें ऐसा था कि आ, कुछ बच्चे जो थे उन्हें एक पिक्चर दिखाई गई, ठीक है, उन्हें एक पिक्चर दिखाई गई जिसमें क्या था, एक डॉल थी जिसका नाम बोबो रखा हुआ था या था उस पिक्चर में। वो डॉल थी और एक मतलब डॉल टाइप थी और वहाँ उस पिक्चर में उसको वो दिखाया जा रहा था। वहाँ पे उन बच्चों को क्या दिखाया जा रहा था, उनको दिखाया जा रहा था कि उस डॉल के साथ जो था बहुत ही अग्रेसिव बिहेवियर हो रहा था। वहाँ पे कुछ बच्चे आ रहे थे, मूवी की मैं बात कर रही हूँ, वहाँ पे कुछ बच्चे आ रहे थे और उस डॉल के साथ जो था बहुत ही अग्रेसिव बिहेवियर शो कर रहे थे, या तो उनको वो उस डॉल उस डॉल को वो डांट रहे थे या उसको उसके साथ लड़ाई कर रहे थे, इस तरह का अपना अग्रेशन वो शो कर रहे थे, ठीक है। फिर यही जब उन बच्चों को सिखाया गया, दिखाया गया, तो बाद में जब एक पर्टिकुलर उस उनको भी एक डॉल दी गई तो उनके साथ भी उन्होंने सेम वही व्यवहार किया, सेम वही बिहेवियर शो किया जो उन्होंने वहाँ मूवी में देखा था, ठीक है। ये था पूरा एक्सपेरिमेंट आपका बोबो डॉल एक्सपेरिमेंट जो आपके पास एल्बर्ट बंडूरा के द्वारा जो था वो किया गया। इस पूरे एक्सपेरिमेंट से उन्होंने क्या देखा, क्या उन्होंने पाया? बेसिकली उसमें ऐसा था कि जो हमारे पास एक्सपेरिमेंट था, बोबोडोल का एक्सपेरिमेंट था, वहाँ जब तक वो एग्रेसिव बिहेवियर था तब तक तो उन बच्चों को वो मूवी दिखाई, उसके बाद उन बच्चों को मतलब पार्टीशन में बांट दिया। कुछ बच्चों को ये दिखाया गया कि जो अग्रेसिव बिहेवियर हुआ उसके बाद उनको, उन बच्चों को पनिशमेंट मिली। कुछ बच्चों को ये दिखाया गया कि जो अग्रेसिव बिहेवियर हुआ उसके बाद कुछ बच्चों को रिवॉर्ड दिया गया, ठीक है। तो मेनली इस थ्योरी में ये देखा गया कि जिन बच्चों को ये दिखाया गया था कि अग्रेसिव बिहेवियर शो करने के बाद आपको पनिशमेंट मिलेगी, उन्होंने कम अग्रेशन शो किया, और जिन बच्चों को ये दिखाया गया था कि अग्रेसिव बिहेवियर शो करने के बाद आपको रिवॉर्ड मिला, उन्होंने ज़्यादा अग्रेशन दिखाया जब उनको एक्सपेरिमेंट में, मतलब जब उनको उनके पास जो वो डॉल दी गई थी, ठीक है। तो ये सारा सेटअप था किसके द्वारा किया गया था, एल्बर्ट बंडूरा के द्वारा जो था वो किया गया था, ठीक है। तो इसमें उन्होंने यही बताया कि जो चिल्ड्रन हैं, जो बच्चे हैं, वो दूसरों के व्यवहार को क्या करते हैं, अनुकरण कर लेते हैं, उसका इमिटेट करते हैं, ठीक है। देख के क्या है वो सीख लेते हैं, ऑब्जर्व करके क्या करते हैं वो, उनकी लर्निंग हो जाती है। तो उन्होंने बोला कि three basic model of observation learning of Bandura. Basic, अब मॉडल भी अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट पे एग्जांपल दिया था खेत में काम करने वाले पर्सन का, ठीक है। उसी तरह वो किस तरह का मॉडल था, वो एक लाइव मॉडल था, ठीक है। कैसा मॉडल था, वो एक लाइव मॉडल था जिसके द्वारा जो एक पर्टिकुलर पर्सन था वो ऑब्जर्व कर रहा था, उसकी एक्टिविटी को सीख रहा था उससे, ठीक है। तो जो मॉडल है हमारे पास वो भी कितने, तीन टाइप के हो सकते हैं। तो फर्स्ट हो सकता है आपके पास लाइव मॉडल, जिसका मैंने आपको एग्जांपल दिया। दूसरा हो सकता है वर्बल इंस्ट्रक्शनल मॉडल, जब आपको बोल के कोई पर्सन जो है आपको बोल के सिखा रहा हो, ठीक है, और आप उसको ऑब्जर्व कर रहे हो कि वो क्या बोल रहा है, इंस्ट्रक्शन दे रहा हो, ठीक है। सी हो सकता है सिंबॉलिक मॉडल, जब आपको साइन से या सिंबल के थ्रू जो है जो है वो सिखाया जा रहा हो, ठीक है, यानी सिंबॉलिक मॉडल आपके सामने जो है वो प्रेजेंट किया जा रहा हो, ठीक है। तो ये फर्स्ट आ गया आपके पास, आपके पास लर्निंग थ्रू ऑब्जर्वेशन, ठीक है। सेकंड हम देखते हैं कि सेकंड कॉन्सेप्ट क्या था। सेकंड जो कॉन्सेप्ट था वो था mental state are important to learning. ये हमारे पास सेकंड कॉन्सेप्ट था। क्या था कि mental state are important to learning, जो हमारी मानसिक स्थिति होती है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है लर्निंग के लिए, अधिगम के लिए। ये तो बात आप सभी को पता होगी, ये बहुत बार आपने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा कि जब तक हम मेंटली रेडी नहीं होते हैं तब तक हम लर्न नहीं कर सकते।
भले ही आप क्लास में बैठे हो, भले ही आ, आप जो है वो फिजिकली क्लास में बैठे हो, अगर आप मेंटली वहाँ पे प्रेजेंट नहीं हो तो आपकी वहाँ पे लर्निंग नहीं हो सकती। आप नहीं सीख सकते कि सामने वाला जो पर्सन है वो क्या पढ़ा रहा है, ठीक है। तो mental state are important to learning, ठीक है। इसी के अंडर आता है आपके पास इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट, ठीक है। इन्होंने बात की है इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट की, यानी आंतरिक जो पुनन पुनर्बलन होता है उसके बारे में इन्होंने यहाँ पे बात की है। बंडूरा बोलते हैं कि external environment reinforcement was not the only factor to influence learning and behaviour. सिर्फ एक्सटर्नल जो रीइंफोर्स करते हैं हम, एक्सटर्नल रीइंफोर्स का मतलब है आपका, जैसे पैवलोव के थ्योरी में क्या था, एक्सटर्नल रीइंफोर्समेंट का मतलब होता है कि आपको रिवॉर्ड दिया जा रहा था, ठीक है, बाहर से कोई, बाहर से आपको रीइंफोर्स किया जा रहा था। ज़रूरी नहीं है, बंडूरा बोलते हैं कि ये एक्सटर्नल रीइंफोर्समेंट या फिर इन्वायरमेंटल रीइंफोर्समेंट आपको दी जाए तभी आपकी जो है वो लर्निंग होगी। यहाँ पे जो है इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट का बहुत अधिक महत्व होता है। कैसे? He described in instinct reinforcement as a form of internal reward such as pride and satisfaction, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, ऑब्जर्वेशन जब पर्टिकुलर पर्सन करता है, किसी चीज़ को ऑब्जर्व करता है, उसके थ्रू जब वो सीखता है, तो इसमें क्या होता है, उसकी इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट होती है उसमें, ठीक है। मतलब कि वो खुद से तैयार होता है, वो उसकी आंतरिक, वो अंदर से मोटिवेट होता है कुछ सीखने के लिए। और ये किस रूप में उसे मिलता है, internal reward such as pride या फिर सेटिस्फैक्शन, ठीक है। This emphasis and internal thought and cognition help connect learning theory to cognitive development theory. और ये जो हमारी हमारे पास आंतरिक हमारी मोटिवेशन है, इससे क्या होता है, हमारी जो कॉग्निशन है, थॉट और जो हमारे कॉग्निशन है, जो संज्ञान है, जो हमारे विचार हैं, वो हेल्प करते हैं कनेक्ट करने में। क्या कनेक्ट करने में, हमारी जो थ्योरीज हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरीज हैं, उनको कनेक्ट करने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। एक तरह से क्या है, अगर मैं इस लाइन का आपको मतलब समझाऊं, ये क्या है कि अगर आप अंदर से मोटिवेट हो, इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट या इंटरनली आप मोटिवेट हो, तो क्या होगा, आप अच्छे से सीख पाओगे, ठीक है। आपका कॉग्निशन लेवल भी क्या होगा, हाई होगा उस टाइम, ठीक है। तो क्या होगा, आप एक अच्छी तरह से जो है आपकी अंडरस्टैंडिंग बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पे बंडूरा बात करते हैं इंस्टिंक्ट रीइंफोर्समेंट की, ठीक है। थर्ड फैक्टर यहाँ पे आता है, learning does not necessary lead to change in behaviour.
वैसे अभी तक तो हम क्या पढ़ते आए, हम पढ़ते आए कि जो लर्निंग है उसकी वजह से बिहेवियर में चेंज होता है, ठीक है। जब कोई चीज़ लर्न करते हैं, लर्निंग होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है, एक परमानेंट बिहेवियर में चेंज होता है। अब तक तो हमने ये पढ़ा, लेकिन बेंडूरा क्या बोलते हैं, बेंडूरा बोलते हैं कि learning does not necessary lead to change in behaviour. ज़रूरी नहीं है कि आप लर्निंग करो और आपका जो व्यवहार है वो बदले, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आपके व्यवहार में परिवर्तन हो। ये बहुत बार होता है डेली लाइफ में भी आपने देखा होगा। अब मान लो आप कहीं पे जा रहे हो या कहीं पे हो जहाँ पे आप किसी पर्सन को ऑब्जर्व कर रहे हो। मान लो जो हमने फर्स्ट पे एग्जांपल लिया था कि जो है जो एक पर्टिकुलर पर्सन है वो फील्ड में काम कर रहा है या फिर खेत में काम कर रहा है और एक सामने वाला पर्सन उसको ऑब्जर्व कर रहा है, तो वो सिर्फ उसको, उसने उसको ऑब्जर्व किया, बस उसके व्यवहार में थोड़े ना कुछ परिवर्तन हुआ जो उसको ऑब्जर्व कर रहा था। उसने देखा कि हाँ वो आ, कैसे वहाँ पे काम कर रहा है, खेत में कैसे काम कर रहा है, उसने जस्ट उसको देखा, उसकी लर्निंग हुई, लेकिन ज़रूरी नहीं है उसके खुद के व्यवहार में परिवर्तन हुआ, ठीक है। तो बेंडूरा यही बात जो है वो करते हैं। तो ये थे तीन basic concept social learning theory के। I hope ये तीनों कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपको अच्छे से समझ आए होंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं द मॉडलिंग प्रोसेस. अब जो हमने अभी मॉडल पढ़ा था कि मॉडल क्या होता है, मॉडलिंग प्रोसेस क्या होती है, उस उसके आगे जो है ये कुछ मॉडलिंग प्रोसेस हैं, ठीक है, कि मॉडलिंग प्रोसेस में क्या-क्या होता है वो यहाँ पे आपको बताया गया है। The following step are involve in the observation, learning and modelling process. कुछ जो स्टेप हैं वो यहाँ पे इन्वॉल्व किए गए हैं जब आपकी ऑब्जर्वेशन लर्निंग होती है, आप किस तरह से ऑब्जर्व करते हो, किस तरह से वो मॉडलिंग प्रोसेस जो है वो होती है। यहाँ पे फर्स्ट स्टेप है attention. In order to learn you need to be paying attention. आपको पता है अटेंशन मतलब ध्यान देना, ठीक है। जब आपने कुछ लर्न करना है, जब आप कहीं पे इंस्टीट्यूट में हो, कहीं स्कूल में हो, जब आपको कुछ लर्न करना है तो सबसे ज़रूरी बात क्या है? सबसे ज़रूरी बात होती है कि आप वहाँ पे अटेंशन हो, मतलब आप अटेंटिव हो, ठीक है। आप वहाँ पे अपनी मतलब ध्यान दे सको उस बात पे जिस बात को आपने लर्न करना है, ठीक है। इसके लिए क्या होना चाहिए, अगर आप ये एज अ टीचर स्कूल में करवा रहे हो ये प्रोसेस, तो उसके लिए क्या करना, क्या आप करोगे, ठीक है। मैं वो बता रही हूँ कि आप क्या करोगे। जो ये मॉडलिंग प्रोसेस है, मान लो आपने कोई मॉडल बच्चों के सामने प्रेजेंट किया, तो उसके लिए अगर आप ऐसा क्या करोगे कि बच्चे जो है उस मॉडल पे अटेंशन दें, ठीक है, उस मॉडल को देखें, तो उसके लिए ये जो मॉडल है आपका वो कैसा होना चाहिए।
ये मॉडल ऐसा मतलब ऐसा आपको बनाना है कि उसकी वजह से क्या है, क्या हो, बच्चे का पूरा अटेंशन जो है वो उस मॉडल पे जाए, ठीक है। अच्छे ढंग से वो व्यवस्थित होना चाहिए, ठीक है, एक एक चीज़ क्लियर होना चाहिए, चाहे वो किसी भी टाइप का मॉडल है, चाहे वो आप चार्ट के रूप में लेके आ रहे हो, चाहे वो आप कंक्रीट मटेरियल के रूप में लेके लेके आ रहे हो, ठीक है। तो उससे क्या है कि वो एक तरह से वेल डिफाइंड होना चाहिए, पता लगे कि हाँ ये किस बारे में है और बच्चों का ध्यान भी उसकी तरफ जाए। दूसरा है रिटेंशन। रिटेंशन क्या होता है? रिटेंशन का मतलब the ability to store information is also an important part of learning process. जब आप मॉडल को देखते हो तो आप कुछ इंफॉर्मेशन को अपने माइंड में स्टोर करते हो उससे रिलेटेड, ठीक है। रिटेंशन होती है एक तरह की, आप इंफॉर्मेशन को स्टोर करते हो, चाहे वो इमेजेस की फॉर्म में हो, चाहे वो वर्ड्स की फॉर्म में हो, आपके माइंड में, आपके संज्ञान में वो इंफॉर्मेशन स्टोर होती है जब आप अटेंटिव होके किसी मॉडल को देखते हो या फिर ऑब्जर्व करते हो, ठीक है। थर्ड इसमें प्रोसेस आती है रिप्रोडक्शन। जब आपने अटेंटिव होके देख लिया, उस इंफॉर्मेशन को स्टोर कर लिया, तो उसके बाद क्या होता है, आप उसको परफॉर्म करते हो कि मैंने क्या समझा, मैंने कैसे देखा, ठीक है, उस चीज़ को आप परफॉर्म करते हो। Once you have paid attention to the model and retain the information, it is time to actually perform the behaviour you observed, ठीक है। आप प्रैक्टिकली उस चीज़ को करने लगते हो। मान लो आपने खेत में उस पर्सन को देखा था काम करते हुए, आपने आपने अटेंटिव होके देखा, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो आपने अटेंटिव होके देखा, आपने रिटेंशन की अपने अंदर की उसने क्या क्या किया, चाहे वो इमेजेस की फॉर्म में कि वो किस तरह से क्या काम कर रहा था, चाहे वो वर्ड्स की फॉर्म में, चाहे वो कुछ बोल रहा हो वहाँ पे, ठीक है, किसी भी फॉर्म में आपने इंफॉर्मेशन को स्टोर किया। अब आप घर जाके वहीं अपने खेत में वो काम करने लगते हो, ठीक है, वो प्रोड्यूस करते हो, आप रिप्रोड्यूस करते हो उस इंफॉर्मेशन को, वो यहाँ पे कहलाती है आपके पास रिप्रोडक्शन, ठीक है। फोर्थ आता है आपके पास मोटिवेशन। अगर उस काम का उस काम का जो आपने काम किया, अगर उसका उस काम का आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है तो आप मोटिवेट होते हो, उस काम को दोबारा करना चाहते हो, ठीक है। और अगर उस काम का रिजल्ट आपको नेगेटिव मिला तो आप उस काम को नहीं करते हो, उस काम को छोड़ देते हो, ठीक है। Finally, in order for observation learning to be successful, you have to motivated to initiate the behaviour that had been moulded, ठीक है। उस बिहेवियर को आप बढ़ाते हो, उस बिहेवियर की वजह से आप क्या होते हैं, मोटिवेट होते हो, अगर आपको रिजल्ट जो है वो अच्छा मिला होगा, ठीक है। ये थी एक छोटी सी थ्योरी, आई थिंक इतनी ही है, हाँ इतनी ही है। ये थी एक छोटी सी थ्योरी, सोशल लर्निंग की थ्योरी अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें क्या थी वो मैं जल्दी से आपको रिपीट कर देती हूँ। वो यहाँ पे आपको सबसे पहले ये याद रखना है कि ये थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी, सोशल लर्निंग की थ्योरी।
सेकेंडली इसमें बात याद रखनी है आपको कि ये थ्योरी किस बारे में बात करती है। ये थ्योरी बात करती है आपकी ऑब्जर्वेशन के बारे में कि जो बच्चे हैं, जो चिल्ड्रन हैं, वो क्या है, थ्रू ऑब्जर्वेशन भी सीख सकते हैं, ठीक है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपको क्या करना पड़े, रीइंफोर्स जो है वो करना पड़े, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो ये चार स्टेप हैं मॉडलिंग प्रोसेस के, ये आपको पता होने चाहिए कौन-कौन से होते हैं। Attention, retention, reproduction and motivation, ये स्टेप भी आपको पता होने चाहिए, ठीक है। ये थ्योरी थी सोशल लर्निंग की जो दी गई थी एल्बर्ट बंडूरा के द्वारा। नेक्स्ट जो एक छोटी सी थ्योरी एक और है सोशल लर्निंग की, सॉरी लर्निंग की थ्योरी है, वो है Carl Roger theory of experiential learning. Experiential learning होगा, यहाँ पे एम नहीं होगा, यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा आप, यहाँ पे जो है वो एम नहीं होगा, ठीक है। एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, नॉट एक्सपेरिमेंटल लर्निंग। बहुत से बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, ये कार्ल रोजर की थ्योरी कौन सी है, एक्सपीरियंशियल लर्निंग। एक्सपीरियंशियल लर्निंग का क्या मतलब होता है? एक्सपीरियंशियल लर्निंग एक्सपीरियंस, अनुभव से जो आप सीखते हो, ठीक है, वो है इस थ्योरी का नाम। तो इस थ्योरी में क्या बताया गया था, ये जो साइकोलॉजिस्ट थे इन्होंने क्या बोला कि आप अपने अनुभव से, अपने एक्सपीरियंस से सीखते हो, ठीक है। देखते हैं इस थ्योरी में क्या था। The theory of experience, experience होगा यहाँ पे, experience learning has been proposed by Carl Ransom Roger an American psychologist. कौन से साइकोलॉजिस्ट थे ये? अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे, जिनका नाम था कार्ल, जो फुल नेम था कार्ल रैंसम रोजर, या फिर हम कार्ल रोजर भी बोलते हैं, ठीक है। इन्होंने लर्निंग के बारे में क्या बताया, इन्होंने बेसिकली लर्निंग को जो है वो दो पार्ट में डिवाइड किया, ठीक है। Carl Roger recognise two type of learning style. इन्होंने बोला कि जो लर्निंग होती है, जो अधिगम होता है, वो जो होता है वो दो स्टाइल में होता है, ठीक है। दो पार्ट में हम बता सकते हैं कि लर्निंग हो रही है। फर्स्ट इन्होंने बताया कॉग्निटिव एस्पेक्ट, दूसरा इन्होंने बताया एक्सपीरियंशियल एस्पेक्ट, ठीक है। कॉग्निटिव एस्पेक्ट में क्या बताया इन्होंने, कॉग्निटिव एस्पेक्ट में इन्होंने बताया कि ये क्या होता है, इसमें मेमोराइजिंग ऑफ फैक्ट होते हैं, ठीक है। बेसिकली कॉग्निशन मतलब हमारे संज्ञान से रिलेटेड, ठीक है। इसमें क्या होते हैं बेसिकली मेमोरी, मेमोरी से रिलेटेड, यानी कुछ लर्न करने के फैक्ट होते हैं। एक तरह से हम लर्न करते हैं, मतलब आ, हम जो हैं एक तरह से फैक्ट को लर्न करते हैं। मतलब ये इन्होंने इनको बोला ये जो कॉग्निटिव एस्पेक्ट है ये एक तरह का मीनिंगलेस एस्पेक्ट होता है, ठीक है। मीनिंगलेस किस वे में कि जब तक हम यूज नहीं करेंगे तब तक इसका कोई उपयोग नहीं है, ठीक है। कॉग्निटिव का उन्होंने बताया कि जब तक हम खुद यूज नहीं करेंगे कोई फॉर्मूला याद करके किसी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे तब तक इसका कोई यूज़ नहीं होता। ये कॉग्निटिव हमारे संज्ञान से रिलेटेड है ये, ठीक है। दूसरा इन्होंने इन्होंने बताया एक्सपीरियंशियल लर्निंग, ठीक है। एक्सपीरियंशियल लर्निंग में इन्होंने क्या बताया, ये क्या होती है, जो हमें हम एक्सपीरियंस से सीखते हैं, हम अपने अनुभव से सीखते हैं, अप्लाइड नॉलेज मतलब जब हम अप्लाई करके सीखते हैं, ठीक है, कमिंग फ्रॉम डूइंग। और ये कैसे आता है हमारे पास, जब हम चीज़ों को करते हैं, जब हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, जब हम कोई क्रियाकलाप करते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से जो हमें नॉलेज मिलता है, जो हमने सीखा, जो हमें एक्सपीरियंस हुआ, वो हमारे पास क्या कहलाती है, एक्सपीरियंस लर्निंग कहलाती है, ठीक है। बेसिकली आपको क्या पता, सॉरी, यहाँ पे क्या याद रखना है, ये आपको पता होना चाहिए कि जो कार्ल रोजर थे उन्होंने लर्निंग को दो पार्ट में या दो स्टाइल में जो था डिवाइड किया था, एक कॉग्निटिव एक एक्सपीरियंशियल लर्निंग, ठीक है। नेक्स्ट एक्सपीरियंस लर्निंग के बारे में ही लिखा हुआ है कि experiential learning associated with the application of acquired knowledge such as learning about about engine in order to repair a car, the experiential learning is learner centre learning, ठीक है। इसमें क्या बोला है कि जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग होती है, जैसे मैंने आपको बताया कि हम अनुभव से सीखते हैं, ठीक है, ये किसके साथ जुड़ी होती है, जो ये जुड़ी होती है जो हम नॉलेज एक्वायर करते हैं, जिसकी वजह से हमारे पास लर्निंग आती है। जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि engine in order to repair a car, ठीक है, मतलब इंजन के बारे में जो नॉलेज है, जो इंजन कार का जो इंजन है उसके बारे में जो नॉलेज है, उसको कैसे कार में फिट करना है, कैसे उसकी रिपेयर करनी है, ये सब कैसे हमें पता लगता है, ये सब हमें एक्सपीरियंस से पता लगता है, ठीक है। हम जब एक्स जब हम उस चीज़ को करते हैं और उससे हमें एक्सपीरियंस मिलता है, उस चीज़ से जो लर्निंग होती है उसे एक्सपीरियंशियल लर्निंग कहा जाता है, ठीक है। और ये लर्निंग लर्निंग कैसी होती है, ये लर्नर सेंटर लर्निंग होती है। कैसी होती है, लर्नर सेंटर लर्निंग होती है। इसमें बच्चों का बच्चों का जो मतलब बच्चे जो होते हैं वो सेंटर में होते हैं। बच्चों का सेंटर में होने का मतलब है कि वो खुद इस चीज़ को करते हैं, खुद एक्सपीरियंस करते हैं, ठीक है, खुद अनुभव प्राप्त करते हैं। इस चीज़ को उन्होंने बोला है कि ये जो है वो लर्नर सेंटर होती है। इसमें बच्चे जो हैं वो एक एक्टिव लर्नर के रूप में जो है वो पार्ट लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि एक्सपीरियंशियल लर्निंग के बारे में और क्या बताया गया है। यहाँ बताया गया है quality of experiential learning. Quality क्या क्या होती है एक्सपीरियंशियल लर्निंग की। फर्स्ट है यहाँ पे personal involvement of the learner. इसमें लर्नर जो है उसकी पर्सनल इन्वॉल्वमेंट का मतलब है यहाँ पे जो लर्नर है वो एक एक्टिव एक्टिव टाइप लर्निंग होती है। ऐसा नहीं है कि पैसिव है कि उसको उसको बिठा दिया गया है और सिर्फ उसको बताया जा रहा है कि इस इस तरह से जो है वो आ, कोई एक्सपेरिमेंट होता है। जैसे हम लैब में जाते हैं ना तो वहाँ पे एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि बच्चे को वहाँ पे सिर्फ थ्योरी ही बताई जाती है कि आप बैठो और हम बताते हैं कि ये इस इस तरह से होता है। नहीं, बच्चे की वहाँ पे एक्टिव इन्वॉल्वमेंट होती है, बच्चा खुद करता है, खुद एक्सपेरिमेंट करता है, जो रिजल्ट आते हैं फिर वो टीचर को बताता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक पर्सनल इन्वॉल्वमेंट होती है लर्नर की, ठीक है, तब उसे वो अनुभव प्राप्त होता है। सेल्फ इनिशिएटेड, सेल्फ इनिशिएटेड का मतलब है कि इसमें जो पर्सन है वो क्या होता है, खुद पहल करता है, मतलब खुद वो सीखता है, ठीक है। और जब वो सीखता है तो इसी प्रोसेस को सेल्फ इनिशिएटेड प्रोसेस भी कहा जाता है, ठीक है, कि वो खुद पार्ट लेता है, खुद जो है वो किसी एक्सपेरिमेंट को जो है वो करता है या किसी भी प्रॉब्लम को क्या करता है, सॉल्व करता है, ठीक है। सेल्फ सेल्फ इवेलुएशन, खुद की खुद को भी इवेलुएट वो कर सकता है, ठीक है, कि मान लो कोई एक्सपेरिमेंट उसने किया जिसका रिजल्ट उसके पास आया, फिर वो देखेगा कि हाँ किस कौन सी चीज़ की वजह से ये रिजल्ट आया, आ, मुझे और क्या करना चाहिए ताकि ये रिजल्ट और बेहतर बन सके। मतलब इस तरह से वो क्या है, खुद को इवेलुएट भी इस लर्निंग, ये जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग है इसमें कर सकता है, ठीक है। तो ये कुछ क्वालिटी थी किसकी, सेल्फ सॉरी एक्सपीरियंशियल लर्निंग की, ठीक है। अब इसमें रोजर और क्या बताते हैं, जो कार्ल रोजर हैं साइकोलॉजिस्ट, ये छोटी छोटी थ्योरीज हैं, ये कभी कभी एग्जाम में आ जाती हैं, इनसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो हमें ये जो थ्योरीज हैं ये करना भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। रोजर इसमें क्या बोलते हैं, इसमें बोलते हैं कि रोजर एज ह्यूमनिस्ट बिलीव, वो एक ह्यूमनिस्ट भी थे, उन्होंने क्या बोला कि believe in strength and potential potentiality of human being. वो बिलीव करते थे ह्यूमन की जो स्ट्रेंथ होती है, जो क्षमता होती है उस पर। अकॉर्डिंग टू रोजर, यहाँ पे रोजर होगा, according to Roger all human being have a natural inclination for learning and a desire to grow a progress. According to जो हमारे पास रोजर थे, उनके अकॉर्डिंग क्या था, उनके अकॉर्डिंग ये था कि जो ऑल ह्यूमन है, सभी जो मानव है, उनके अंदर जो है एक क्या होती है, नेचुरल प्राकृतिक रूप से एक लर्निंग के लिए एक इंक्लिनेशन, मतलब कि एक नेचुरल रूप से जो पर्टिकुलर पर्सन है उसके वो खुद सीख सकता है, उसके अंदर एक ऐसी डिज़ायर होती है कि वो क्या है, वो खुद सीख सकता है, ठीक है। उस वो जो रोजर थे वो ह्यूमन की जो क्षमता थी, पोटेंशियलिटी या जो स्ट्रेंथ थी, उस पर विश्वास करते थे, ठीक है। नेक्स्ट वो क्या बोलते थे, वो बोलते थे कि ह्यूमन जो है वो खुद नॉलेज को जो है या चिल्ड्रन जो है वो खुद नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सकता है, ठीक है। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, ठीक है, as a teacher, as a parents जो है वो हमें क्या करना चाहिए इसके लिए, जब बच्चा खुद जो है एक्सपीरियंस के बेस पे जो है वो नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर रहा है या उसकी जो लर्निंग है वो हो रही है, तो उस स्थिति में एज अ टीचर या पेरेंट्स हमें क्या करना चाहिए। तो फर्स्ट यहाँ पे लिखा है arranging a favourable and positive climate for learning. हमें जो है बच्चे के अकॉर्डिंग, ठीक है, बच्चे के अकॉर्डिंग क्या फेवरेबल और पॉजिटिव क्लाइमेट जो है वो तैयार करना चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई इन्वायरमेंट ना हो, मतलब ऐसा कोई नेगेटिव इन्वायरमेंट ना बने कि जिसकी वजह, जिसमें जो है वो बच्चा लर्न नहीं कर पाए, ठीक है। तो एक पॉजिटिव और फेवरेबल यानी बच्चे के अकॉर्डिंग, तभी इसे क्या बोला गया है, तभी इसे लर्नर सेंटर बोला गया है, ठीक है। ये कैसा है, एक्सपीरियंशियल लर्निंग कैसी है, लर्नर सेंटर लर्निंग है। इसमें बच्चा खुद पार्टिसिपेट करता है, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट होती है और वो ज़्यादा सीखता है, ठीक है। जब बच्चा एक्टिव होता है और खुद जो है वो किसी काम को करता है तो उसमें ज़्यादा वो उसकी जो मतलब कॉग्निशन एबिलिटी है वो ज़्यादा लगती है और वो ज़्यादा सीखता है। और ये आपने खुद पर भी कभी-कभी, कभी-कभी क्या ट्राई किया होगा कि जब जिस चीज़ में हम क्या इन्वॉल्व होते हैं, जो हम करके सीखते हैं, ठीक है, जो हम खुद करते हैं और करके सीखते हैं उस चीज़ में और जो हमें कोई बताता है उस चीज़ में बहुत फ़र्क होता है, बहुत डिफरेंस होता है, ठीक है। जो हम खुद करते हैं उससे क्या होता है, हमारे जो कॉग्निशन है जो या हमारी मेंटल एबिलिटी है उसमें क्या होती है, इंफॉर्मेशन स्टोर होती रहती है कि हम किस तरह से उस काम को कर रहे हैं, ठीक है। उसके ज़्यादा चांस होते हैं कि वो हमारे माइंड में ज़्यादा टाइम तक रहे एज़ कंपेयर टू जब कोई पर्टिकुलर पर्सन हमें ऐसे वर्बली बताएगा, ठीक है। सेकंड है organising the learning resource and making them available to the learner, ठीक है। लर्निंग रिसोर्स हमें जो है एज अ टीचर क्या प्रोवाइड करवाने चाहिए, ठीक है, और ताकि जो क्या है जो लर्नर को जो है वो लर्निंग रिसोर्स मिल सके, ठीक है। लर्निंग रिसोर्स आपके कुछ भी हो सकते हैं, जैसे आपके जो स्कूल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लर्निंग रिसोर्स क्या होते हैं, जैसे लैब वहाँ पे प्रेजेंट होनी चाहिए, ठीक है। लैब के अंदर जो है पूरा सामान होना चाहिए ताकि बच्चे जो हैं, बच्चे क्या कर सकें, उसको एक्सप्लोर कर सकें कि किस तरह से जो है वो कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम सॉल्व होती है या पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट जो है वो किया जाता है, ठीक है। Sharing feeling and thought with learner in a democratic way, हमें लर्नर के साथ, बच्चों के साथ फीलिंग को शेयर करना चाहिए इन अ डेमोक्रेटिक वे, ठीक है। ऐसे नहीं कि बच्चे के साथ घर की बातें लग पड़े करने या फिर कुछ और बातें लग पड़े करने। फीलिंग शेयर करने का यहाँ पे मतलब क्या है कि जो आपकी आ, जो आपकी पढ़ाई से या स्टडी से या फिर बच्चे को कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है उन बातों को शेयर करना चाहिए, ठीक है। किस तरह से लर्निंग हो रही है उस बातों को शेयर करना चाहिए इन अ डेमोक्रेटिक वे, ठीक है। Thus, the primary responsibility of the teacher lies within his sincerity as helper, a guide and facilitator in the ongoing learning process. और primary responsibility as a teacher आपकी हमारी क्या बनती है, ये बनती है कि हमें एज अ फैसिलिटेटर काम करना है, सुविधाजनक या सुविधादाता जो होता है वो बनना है, हमें कोई उन पे कोई रूल नहीं थोपना है बच्चों पे, ठीक है। उन ना उनको कोई इस तरह का कोई उनको, अ, जो है वो, अ, एक तरह का जैसे बोलते हैं ना कि, अ, डंडे की नोक पे हमें नहीं सिखाना है उनको कि इस तरह से काम किया जाता है, ठीक है। उन एज टीचर का, टीचर को एज अ हेल्पर, ठीक है, एज अ हेल्पर प्रेजेंट होना है वहाँ पे, एज अ गाइड प्रेजेंट होना है, जहाँ पे बच्चा गलती करे उसको बताना है कि ऐसा नहीं ऐसा होता है, ठीक है। फैसिलिटेट करना है लर्निंग को, लर्निंग को ईजी बनाना है, ठीक है, जब हमारी लर्निंग की जो प्रोसेस चल रही हो तब, ठीक है। तो, अ, ये थी आपकी थ्योरी किसके बारे में। यहाँ पे एक और, ये एक एक्सपेरिमेंशियल, अ, एक्सपीरियंशियल लर्निंग साइकिल है जो दिया गया था आपके पास डेविड कॉल्ब के द्वारा, ठीक है। ये जो साइकिल है किसके द्वारा दिया गया है, ये दिया गया है डेविड कॉल्ब के द्वारा। ये मैंने यहाँ पे ऐड इसलिए किया है क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं एक्सपीरियंशियल लर्निंग की तो ये साइकिल पढ़ना भी हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। वैसे ये किसके द्वारा दिया गया है आप याद रखिएगा, ये दिया गया है डेविड कोल्ब के द्वारा, ठीक है। इसमें बताया गया है कि जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग होती है वो किस तरह से होती है। वो सबसे पहले आपका आता है कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, ठीक है। जब आप चीज़ों को टच फील करके क्या, अ, जो है वो सीखते हो, आपके पास जो एक्सपीरियंस आता है कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, ठीक है। उसके बाद की जो प्रोसेस है वो है रिफ्लेक्शन या रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन, यानी reviewing, reflecting on the experience. जो आपने कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस में सीखा, जो आपने काम किया, मान लो पर्टिकुलर प्रॉब्लम को आपने सॉल्व किया यहाँ फर्स्ट स्टेप में, यानी कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, जो एक्सपीरियंस आपके पास आया, ठीक है, वहाँ सेकंड स्टेप में यहाँ पे ये आपके पास आ गया फर्स्ट। सेकंड स्टेप में यहाँ पे आप क्या करते हो, यहाँ पे आप रिफ्लेक्ट करते हो कि मैंने क्या क्या किया, ठीक है। जो एक्सपीरियंस आपको मिला, सेकंड स्टेप में आप रिफ्लेक्ट करते हो उस ऑब्जर्वेशन को कि मैंने क्या किया, ये किस तरह से हो सकता था, या ये इससे अच्छा हो सकता था, या, अ, कहीं पे कोई कमी रह गई, या अगर ये अच्छा हुआ तो मैं इसको और अच्छा कैसे कर सकता था। ये पर्टिकुलर चीज़ों के बारे में आप रिव्यू करते हो, ठीक है। जो आपके, जो आपको अनुभव मिला उस चीज़ को आप एक्सपीरियंस, अ, रिफ्लेक्ट करते हो, ठीक है, एक तरह से विचार करते हो उस चीज़ पे, ठीक है।
थर्ड स्टेप यहाँ पे आता है आपके पास अब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्चुअलाइजेशन, ठीक है। कॉन्सेप्चुअलाइजेशन मतलब इसमें क्या होता है, आप कंक्लूड करते हो लर्निंग फ्रॉम द एक्सपीरियंस। अब आप क्या करते हो, उस चीज को अब्स्ट्रैक्ट तरीके से, काल्पनिक तरीके से, क्या अपने माइंड में क्या करते हो, कंसेप्ट बनाते हो कि किस तरह से जो है वो मैं नेक्स्ट जो काम है वो करूंगा, ठीक है। अगर इस चीज में ये कमी रह गई तो इस चीज में मैं कैसे जो है वो आप कॉन्सेप्ट बिल्ड करते हो, ठीक है। और फोर्थ स्टेप है आपके पास एक्टिव, एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है। अब जो आपने सीखा, जो आपने रिफ्लेक्ट किया, जो आपने अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग लगाई, उसके बाद आप उस चीज़ को परफॉर्म करते हो फिर से नई चीज़ के साथ, ठीक है। कि अगर कोई कमी रह गई है या कुछ उसमें छूट गया है तो क्या आप, अ, एक्टिव एक्सपेरिमेंट करते हो, प्लानिंग ट्राइंग आउट, आप फिर से ट्राई करते हो, ठीक है। व्हाट यू हैव लर्न, जो आपने अभी तक लर्न किया उस बेस पे, और ये साइकिल जो है वो क्या इसी तरह से चलता रहता है, ठीक है। ये कौन सा साइकिल है, एक्सपीरियंशियल लर्निंग साइकिल, और किसके द्वारा दिया गया था, डेविड कोल्ब के द्वारा जो था ये साइकिल यहाँ पे प्रेजेंट किया गया था, ठीक है। तो ये थी दो थ्योरीज आपकी, जो फर्स्ट हमने पढ़ी सोशल लर्निंग की थ्योरी एल्बर्ट बंडूरा के द्वारा दी गई थी, और दूसरी हमने पढ़ी एक्सपीरियंशियल लर्निंग थ्योरी जो किसके द्वारा दी गई थी, कार्ल रोजर के द्वारा, ठीक है। ये दोनों ही थ्योरीज जो हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं जब हम लर्निंग की थ्योरीज को कवर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इन थ्योरीज के बारे में पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। जो मैंने यहाँ पे आपको पॉइंट्स बताए हैं उन पॉइंट्स का आप ध्यान रखिएगा कि इस थ्योरी में क्या था, किस तरह से जो है इस थ्योरी को परफॉर्म किया गया, बोबोडोल एक्सपेरिमेंट कौन सी थ्योरीज में था, ठीक है, मॉडलिंग की प्रोसेस क्या होती है, ये सारी बातें जो है आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम एक नए टॉपिक के साथ, अ, फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.